कहती है ना कि सियासत में कभी भी कुछ भी हो सकता है ऐसा ही कुछ आज कल हर्याणा चुनाव में हो रहा है हर्याणा विधन सभा चुनाव में नू सीट से भाजपा प्रत्याशी और पूर्फ मंत्री संजय सिंग ने भाजपा के लिए परिशानी बढ़ा दी है सैनी सरकार में मंत्री संजय सिंग ने उनकी सीट बदलने की कसक निकाली है और उन्होंने सोहाना सीट से भाजपा के प्रत्याश्य के बजाए निर्दलिय को समर्थन दिया ऐसे में कही न कही मंत्री की सीट बदलने के खुन नस सामने दिखने लगी है और पार्टी प्रत्याश्य के साथ खेला कर दिया है दरसल संजे सिंग ने सुहाना सीट पर निर्देले प्रत्याश्य का समर्थन किया है ऐसे में भाजपा की दुवधा भाले स्तिती पैदा हो गई है गुरुग्राम की सुहाना सीट पर बीता चुनाव संजर सिंग ने जीता था लेकिन अब भाजपा ने उनकी सीट बदल दी और उन्हें नूव विधान सभा सीट से उतारा है मुसलिम बहुल बोटर वाली नूव सीट पर भाजपा की जीत किसी चमतकार से कम नहीं होगी मंतरी रहे संजर सिंग ने भाजपा से बागी होकर चुनाव लड़ रहे निर्दिलिय उमीदवाल सुभाश बंसल का समर्थन किया है ऐसे में खेल मंतरी के इस समर्थन के बाद सुहाना की राजनिती में पूरी तरहां से भूचा अला गया है संजे सिंग ने कहा कि सुभाश बंसल भाजपा के अच्छे कारे करता है और शुरू से लेकर अब तक उन्होंने पार्टी के लिए अच्छे काम किये हैं इस बार टिकेट की दोड़ में थे लेकिन उन्हें टिककट नहीं मिला इसके बाद वो निर्दली तोर पर चुनाव लड़ रहे हैं और उनका पूरा समर्थन उन्हें साथ है साथी कारे करता भी उनका पूरा सहयोग करेंगे उधर सुभाष बंसन ने कहा कि खेल मंत्री के समर्थन से उन्हें काफी सहयोग मिला है इस समर्थन के बाद सुहाना की राशनीती में एक बड़ा बदलाव आने के आसार है भाजपा ने इस बार पूर विधायक तेजपाल तवर को टिकट दिया है तवर 2014 का चुनाव यहां से जीते थे लेकिन 2019 में भाजपा ने संजे सिंग को यहां से टिकट दिया था लेकिन अब उनके टिकेट भी यहां से बदला गया है संजी सिंग बीता चुनाव यहां से साड़े बारा हजार से जादा बोटों से जीते थे अब ऐसे में देखना ये है कि नू जैसी सबसे टफ सीट पर क्या भाजपा के समर्थन पर सुभाश बंसल को जीत मिल सकती है अगर जीत मिलती है तो सुभाश बंसल किस तरफ जाएंगे क्या भाजपा के साथ रहेंगे या सत्ता का सुख भोगने के लिए कॉंग्रिस के साथ जाते हैं ये तो समय ही बताएगा